इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है Patna City से, जहां Patna City के सबलपुर इलाके में नदी थाना क्षेत्र में पाँच लाख रुपए की लूट हुई है। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर है जो तस्वीरों में आप साफ तौर से देख सकते हैं कि पेट्रोल पंप कर्मचारी जो है वो स्टेट बैंक में पैसा जमा कराने जा रहे थे, तभी अपराधियों ने पहले से घाघ लगाए हुए थे और झोले में रख पाँच लाख रुपए लेकर जा रहे थे। तभी Patna City के सबलपुर इलाके में स्टेट बैंक के पास अपराधियों ने उनके पिस्टल भिड़ाकर पैसे लूट लिए। उसके बाद से ही इलाके में हड़कंप मच गया। अपराधी जो थे वो तीन थे और बाइक, एक बाइक पे तीन अपराधी सवार थे। अब मौके वारदात पर नदी थाना क्षेत्र वहां पर पहुंच गई है और फतुहा थाना के डीएसपी मौके वारदात पर पहुंचकर आसपास के इलाके के सीसीटीवी कैमरों को खंगाला जा रहा है। मामला मोती चौक मोती पेट्रोल पंप का है, जहां मोती पंप पेट्रोल पंप के कर्मचारी जो है वो पैसे लेकर स्टेट बैंक में जब जमा कराने जा रहे थे, तभी अपराधियों ने उन्हें पिस्टन भिड़ाकर पैसे छीन लिए और कई Round फायरिंग किए, जिसके बाद से ही इलाके में अफरा तफरी का माहौल हो गया। ये मामला Patna City का है, जहां नदी थाना क्षेत्र बताया जा रहा है और मौके वारदात पर जो फतुहा थाने के डीएसपी हैं वो पहुंच चुके हैं और पूरे इलाके में हड़कंप मच गया है। ये तस्वीर देखिए कि किस तरीके से उस इलाके में अफरा तफरी का माहौल है। जब स्टेट बैंक के गेट पर पहुंचे ही थे कर्मचारी पेट्रोल पंप के, तभी अपराधियों ने उन्हें पिस्टन भिड़ाया और बहुत आराम से वहां से पैसे लेकर फरार हो गए। कई Round गोलियां भी चलाने की बात सामने आ रही है। लगभग पाँच लाख रुपए की लूट हुई है। इस वक्त की बड़ी खबर है। जो पेट्रोल पंप के कर्मचारी हैं जिनके साथ ये लूट हुई है, उन्होंने क्या कुछ जानकारियां दी है वो पहले हम आपको सुनाते हैं। और जब इस मामले पर फतुहा डीएसपी से पूछताछ की गई तो वो बचते हुए नजर आए। सीधे तौर पे ये तस्वीरें देखिए कि किस तरीके से फतुहा थाने के डीएसपी जो है वो इस मामले पर चुप्पी साध रखे हैं, वो कुछ भी नहीं बोल रहे हैं। पूरे इलाके में हड़कंप मच गया है, आसपास के सीसीटीवी कैमरे को खंगाला जा रहा है। पहले इनके बयानों को हम आपको सुनाते हैं।
सर वो बैंक में हम पैसा लेके जैसे ही गाड़ी से उतरे सर, पीछे से आया, रिवाल्वर भिड़ा के बैग छीनने लगा, बैग नहीं दिए तो गोली भी चलाया। गोली चलेला के बाद है सर उसका फायर नहीं लिया तो हम अब बैग कस को पकड़ लिए, फिर छी छीना झपटी होने लगा। फिर उसके बाद है जो पिछला वाला जो आदमी था पीछे, वो बोला कि बैग छोड़ो नहीं तो गोली मार देंगे।
कितने लोग था वो?
तीन लोग सर।
एक ही बाइक पर।
एक ही बाइक
कितना रुपया था आपके पास झोले में?
चार चार लाख उनहत्तर हज़ार।
तो आपने साफ तौर से सुना कि पूरी घटना को जो पेट्रोल पंप के कर्मचारी हैं उन्होंने बताया कि हमें पहले से ही अपराधी पूरी तरीके से घाघ लगाए हुए थे और कई Round गोली छोड़ फायरिंग करते हुए वहां से आसानी से फरार हो गया। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है, सीसीटीवी कैमरे को खंगाला जा रहा है। अब देखना यह है कि पुलिस कब तक इस मामले को उद्भेदन करती है। आए दिन कह सकते हैं कि पटना में आए दिन जो अपराधियों का मनोबल है वो दिन पे दिन बढ़ता चला जा रहा है। अब देखना यह है कि इस मामले पर पुलिस कब तक उद्भेदन करती है, जल्द ही अपराधी तक पहुंच पाती है या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बता पाएगा। तमाम ऐसी खबरों के लिए आप बने रहें The HD News के साथ और देखते रहें The HD News।